जिनका भी अभी आगे railway एग्जाम होने जा रहा है उन सभी के लिए एक लेटेस्ट अपडेट railway ने अभी जारी किया है। तीन बातों का ध्यान रखें, क्योंकि अभी देखने में आ रहा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का बायोमेट्रिक जो सत्यापन होता है उसमें बड़ी दिक्कत आ रही है। कई बार ये टेक्निकल इश्यू भी होता है, कई बार कैंडिडेट की तरफ से भी ये दिक्कत होती है। तो railway ने तीन पॉइंट्स दिए हैं, आपका अगर एग्जाम है तो इन तीनों चीजों का ध्यान रखिएगा। सबसे पहला कि अगर आपका आधार बायोमेट्रिक पुराना है तो उसमें कहीं ना कहीं वेरिफिकेशन में दिक्कत आ रही है, तो आपको जाकर अपना बायोमेट्रिक अपडेट करवाना पड़ेगा। तो आप जब जाएंगे तो सारी चीजें अपडेट होंगी, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। दूसरा कि कई सारे स्टूडेंट्स का आधार लॉक होता है, कई बार पता ही नहीं होता है कि आधार लॉक है, सेंटर पे जाते हैं, परेशान होते रहते हैं, उस कारण लेट होते हैं। तो आप ये पहले से चेक करके जाइए कि आपका आधार लॉक तो नहीं है। तो आधार की एप्लीकेशन से, आधार की वेबसाइट से आप आराम से चेक भी कर सकते हो और उसको अनलॉक भी कर सकते हो। और तीसरा कि आपको एक आईडी प्रूफ ले जाना होता है जिसमें आपकी फोटो भी होती है। कई सारे बच्चे बहुत पुरानी आईडी प्रूफ ले जा रहे हैं जिसमें उनका चेहरा मैच ही नहीं खाता है आज से। तो या तो उस आईडी प्रूफ में आपका फोटो अपडेटेड हो या ऐसा आईडी प्रूफ ले जाओ जिसमें आपका चेहरा मैच हो। तो इन तीनों बातों का ध्यान रखें, नहीं तो फिर आपको एग्जाम सेंटर पे समय लगेगा या वेरिफिकेशन में दिक्कत आएगी और उस सबसे नुकसान आपको ही होगा।